Hello hi everyone, welcome to my channel Naturencebeautyworld. आज मैं अपनी इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि Compact और loose powder मे क्या अंतर होता है और दोनों स्किन पे किस किस तरीके से क्या क्या काम करते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपको वीडियो काफ़ी पसंद आएगा। और टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो में जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। ये मेरे पास कुछ Compact और loose powder जो कि प्रोफेशनल मेकअप के भी हैं और नॉर्मल मेकअप के भी हैं, कम बजट के भी हैं और हाई बजट के भी हैं। जैसे कि पहले मैं आपको दिखा देती हूँ Compact powder. ये है, ये है ग्लैम 21 का जो हमारा एच डी है और का इनके शेड कुछ इस टाइप के। ये मैक का है, ये है Purple का, ये है फिटमी का Compact powder होते हैं, ये है स्टे क्यूकी का। और आपने देखा होगा मैं अपने ज़्यादातर मेकअप में सभी यूज़ करती हूँ। और ये ग्लैम 21 का, ये है एच डी। तो ये है मेरे पास कुछ Compact powder और ये फॉरएवर 52 का है। इसकी प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा है और मैक की प्राइस थोड़ी ज़्यादा है। और जो मेबलिन का है, स्टे क्यूकी का है, Purple का है, ग्लैम का है, ये नॉर्मल प्राइस में है। इधर ये है हमारे पास कुछ loose powder, ये है कुडोस का कलर एक्सपर्ट, एक्सपर्ट का loose powder. इसके बाद है स्टे क्यूकी का, दोनों ही नॉर्मल प्राइस में है, 450 के आसपास, और ये बहुत बारीक पाउडर जैसे होते हैं। इसके बाद है हमारे क्रायलॉन के टीएल पाउडर, ये इस टाइप का है, देख सकते हो ख़त्म हो चुका है। इसका शेड नंबर है टी एल नाइन और ये भी क्रायलॉन का है loose powder और इसका शेड नंबर है टी एल सिक्स। और अब ले लेते हैं, ये है क्रायलॉन का फिक्सिंग पाउडर। तो अब आपका क्वेश्चन था कि मैम loose powder और Compact powder में क्या अंतर होता है। आपने देखा होगा सबसे मेन अंतर तो इनका यही है कि ये केक फॉर्म में है और ये पाउडर फॉर्म में है। ये इस तरीके से Compact powder हमारे फाउंडेशन के ऊपर लगाया जाता है, ये फाउंडेशन को सेट करते हैं। उसी तरीके से loose powder जो होते हैं हमारे जो प्रोफेशनल मेकअप होते हैं, हम कंसीलर लगाते हैं या फाउंडेशन लगाते हैं, ये भी उन्हीं को सेट करता है। ये हम थोड़ा लाइट वेट होता है, ये Full coverage होता है, ये बहुत बारीक पाउडर में होता है, ये हमारा केक में होता है। इनमें सबसे ज़्यादा डिफरेंस यही है। ये हमारा स्पॉन्ज से लगाया जाता है, ये हमारा ब्रश से लगाया जाता है। ये ड्राई स्किन के लिए बेटर होता है, ये ऑयली स्किन के लिए बेटर होता है। जब हम इसको एक केक फॉर्म में बनाते हैं तो इसे हमें सेट करने के लिए कुछ सीरम, कुछ ऑयल का इस्तेमाल करना पड़ता है, ये एक केक बनता है। और ये हमारा जो होता है loose powder, तो इसमें ऑयल की मात्रा बहुत कम होती है क्योंकि ये पाउडर है इस टाइप का। आप जितना एक्स्ट्रा ऑयल होता है हम ऑब्जॉर्व कर लेता है। और ये Compact powder जो होते हैं स्किन के ऊपर ही रहते हैं और इनमें थोड़ा ऑयल मिला होता है, तो ये ऑयल को इतना ज़्यादा कंट्रोल नहीं करते हैं।
आजकल तो Compact powder में भी मैट फिनिश में जो Compact आ रहे हैं, ऑयल को कंट्रोल करने वाले काफ़ी अलग अलग तरीके के बना दिए गए हैं, तो आप चाहें तो वहाँ पर Compact powder भी, भी ले सकते हैं। सबसे मेन कि आप एक Compact powder का इस्तेमाल कर सकते हो एक नेचुरल तरीके से, आप नॉर्मल सी फाउंडेशन लगाकर अपना Compact powder से सेट कर सकते हो। लेकिन वहीं पर जो हमारे ये पाउडर होते हैं loose powder, ये हमारे bridal makeup में बहुत ज़्यादा काम आते हैं। हमें bridal makeup में थोड़ी सी लेयर एक्स्ट्रा करनी होती है, जैसे कि हम कॉन्टूरिंग वगैरह करते हैं, उसके बाद अपने मेकअप को सेट करते हैं, तो उसके लिए हमें loose powder चाहिए होते हैं। कई ब्राइड के जिनके बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन होती है, ओपन पोज होते हैं, तो हमें loose powder चाहिए होते हैं, क्योंकि ओपन पोज जो होते हैं loose powder एक बारीक सा है, पाउडर जैसा है, जब हम ब्रश से इनको इस तरीके से डालते हैं तो उनमें अच्छे से सेट हो जाते हैं। वहीं पर Compact powder हम एक स्पॉन्ज की हेल्प से लगाते हैं, ये ऊपर ऊपर तह पे रह जाता है। यही डिफरेंस है दोनों में। इसीलिए आपने देखा होगा हम ब्राइडल में कई बार पहले Compact powder का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जब लास्ट टचअप हम देते हैं तो अपनी loose powder से ही देते हैं। दोनों में इतने बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, दोनों में करने का एक ही है कि मेकअप को सेट करता है। डेली यूज़ में भी करना चाहें तो आप Compact powder का डेली इस्तेमाल कर सकते हैं। ये स्पॉन्ज की हेल्प से लगाता है। अगर आपने कई बार फाउंडेशन नहीं लगाई हो या आप चाहते हैं आपने कंसीलर भी नहीं लगाया, आप चाहते हैं नेचुरल एक मेकअप कर ले डेली ऑफिस जाते हुए या घर में ही रहते हुए जिसकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन होती है, तो वो डेली यूज़ में भी Compact powder ईजीली लगा सकता है। तो आप डेली loose powder तो नहीं लेके बैठेंगे, वहाँ पर आप Compact powder लगाएंगे। बहुत ज़्यादा आसानी से इसको अपने बैग में कैरी कर सकते हैं। कहीं भी आपको स्वेटिंग की प्रॉब्लम हो रही है, कुछ भी होती है, हल्का फुल्का सा लाइट मेकअप करना चाहते हैं, Compact powder से इजीली आप कर सकते हैं। तो ये हमारे थोड़ा प्रोफेशनल मेकअप में आ जाते हैं, Compact हमारे नेचुरल न्यूड मेकअप में आते हैं, बट कहीं ना कहीं आप Full coverage का लेते हैं जैसे यही, तो ये हमारे प्रोफेशनल में भी आते हैं। इन्हें हम, आपने देखा होगा मैं ब्राइड करती हूँ तो पहले इनका भी इस्तेमाल कर लेती हूँ, इनका इस्तेमाल, बट मुझे पता है कि मुझे कहाँ पर इस्तेमाल करना है। जैसे मैंने बेस बना दिया तो आइज़ के नीचे मैं जल्दी से Compact powder लगा देती हूँ ब्रश की हेल्प से ही। ऐसा नहीं कि ब्रश से नहीं लगेगा, लग जाता है, बट इनको हम कई बार स्पॉन्ज से ही लगाते हैं, लेकिन क्योंकि हमें अपनी ब्राइड का मेकअप बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग चाहिए होता है। उस पाउडर में ऑयल बहुत कम क्वांटिटी में होता है, ये हमारे मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, ब्राइड के मेकअप को बहुत ज़्यादा सेट रखता है काफ़ी देर तक। जितना स्किन में एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसका उसको एब्जॉर्ब कर लेता है ये, क्योंकि ये पाउडर फिनिश में मिलता है हमें। हल्का फुल्का मेकअप कर रहे हैं, पार्टी मेकअप कर रहे हैं, वेडिंग मेकअप कर रहे हैं, वहाँ पर अपना Compact powder इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी लाइट वेट भी होता है, ये आपको वेलवेट फिनिश देता है और वहीं पर हमारा loose powder जो होता है वो हमें एयर ब्रश फिनिश देता है। ये आपको वेलवेट फिनिश देता है और वहीं पर हमारा loose powder जो होता है वो हमें एयर ब्रश फिनिश देता है।
क्योंकि जब हम इसे स्पॉन्ज के हेल्प से लगा रहे हैं तो स्किन के ऊपर रहेगा, आपको बहुत स्मूथ सा वेलवेट जैसा लगेगा। लेकिन वहीं पर loose powder आपको एयर ब्रश फिनिश क्यों देता है? जब हम ब्रश की हेल्प से इसको लगाते हैं तो ये जैसा हमारा एयर ब्रश फाउंडेशन होता है, बहुत पतली लेयर, तो ये उसी तरीके की एक लेयर बनाता है। यहाँ पर मैं स्पॉन्ज का इस्तेमाल कर रही हूँ, बट देखिएगा आप, जब यहाँ पर हम इस तरीके से करते हैं तो हमारा प्रोडक्ट हमारी स्किन में सिर्फ उतना ही लगता है जितना हमें चाहिए होता है। इसीलिए एयर ब्रश फिनिश देता है कि बहुत पतली लेयर कर देता है, बहुत लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। जिसके बहुत ज़्यादा ओपन पोज होते हैं, बहुत ऑयली स्किन होती है, उनके लिए तो सबसे बेस्ट होते हैं हमारे loose powder. और अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है तो वहाँ पे बेस्ट होते हैं हमारे Compact powder, क्योंकि अगर आप loose powder को ड्राई स्किन पे लगा देंगे तो आपका स्किन थोड़ी देर बाद, आपका मेकअप थोड़ी देर बाद फटने लग जाएगा। वहीं पर हम Compact powder लगाते हैं, वो भी बहुत बहुत कम क्वांटिटी में, ताकि स्किन के ऊपर ऊपर रहे, स्किन के अंदर ना जाए, स्किन के ऊपर ऊपर रहता है और मेकअप को फटने नहीं देता और बहुत कम अमाउंट में लगता है। और ये बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन होती है, मेकअप टिकता नहीं है, कैसी भी हो तो मेकअप को बहुत लॉन्ग लास्टिंग तो बनाता बनाता है और ऑयल को एब्जॉर्ब करने में भी हेल्प करता है। दोनों में काफ़ी डिफरेंस है, इसीलिए आपने देखा होगा जब भी हम ब्राइड करते हैं तो सबसे ज़्यादा हम अपने loose powder का इस्तेमाल करते हैं। और Compact हमें जहाँ लाइट कवरेज देता है, वहीं पर loose powder हमें लाइट टू Full coverage देते हैं। ये लाइट कवरेज इसलिए देता है क्योंकि इसमें थोड़ा सा ऑयल या सीरम वगैरह मिक्स करके इनको केक के लुक दिया जाता है, तभी ये सेट हो पाते हैं, केक के लुक में आते हैं। यहाँ पर ये पाउडर है, इनमें कोई ज़्यादा ऑयल नहीं मिला हुआ है, लूज़ है बिल्कुल, एक पाउडर जैसे हैं, तो ये इसीलिए हमें Full coverage देते हैं। लगाते हैं तो आपको स्किन में पता भी नहीं चलता है आपने कुछ लगाया है। वहीं पे आप Compact powder लगाते हैं तो आपको थोड़ा सा लगता है कि आपने कुछ लगाया है, प्रोफेशनल में आ जाते हैं। पाउडर आप डेली में ना लगा के अपने प्रोफेशनल मेकअप में इस्तेमाल करिएगा, ये Full coverage तो देंगे देंगे, आपके मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाते हैं और जब हम ब्राइट करते हैं तभी इनका ज़्यादा यूज़ होता है। तो दोनों में काफ़ी डिफरेंस है। आप डेली यूज़ में तो इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, बट Compact powder का आप डेली यूज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके बिना आपका मेकअप अधूरा रहता है जब भी आप ब्राइड कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं। तो आज का ये वीडियो मेरा था Compact powder और loose powder में अंतर, आपको डिटेल से समझ आ गया होगा। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। और इन सभी के लिंक देखना चाहते हैं तो मैं आपको हो सकेगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चेक कर सकते हैं। और सभी व्हीटिश टू फेयर स्किन के अकॉर्डिंग है। और जब भी आप मेकअप करते हैं तो आप छोटी सी बात का ध्यान रखेंगे कि अपनी स्किन के अकॉर्डिंग ही और loose powder सिलेक्ट करिएगा। जिस तरीके से हमारी फाउंडेशन में कलर होते हैं स्किन के अकॉर्डिंग, उसी तरीके से हमारे Compact में भी होते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये थोड़ा सा फेयर है, ये थोड़ा सा मीडियम है, ये थोड़ा सा फेयर है, हर तरीके के शेड है। उसी तरीके से आपने loose powder में भी देखा कि हर तरीके से शेड है। जैसे कि क्रायोलन में ये देख सकते हो, ये है मीडियम और ये डार्क का है और ये थोड़ा सा फेयर है। तो हर तरीके के शेड हमें अलग-अलग मिलते हैं। तो आपको इनके भी नंबर वगैरह सब कुछ दिए जाते हैं, शेड के अकॉर्डिंग ही आप सिलेक्ट करेंगे, कभी भी ये मिस्टेक ना करें। और हर तरीके से Compact लें चाहे loose powder लें, आपके मेकअप को ही सेट करते हैं। सिर्फ इनकी जो ऑयल को कंट्रोल करते हैं या ये मैट फिनिश के होते हैं, वो स्पॉन्ज से लगाए जाते हैं, वो ब्रश की हेल्प से लगाए जाते हैं, इनमें सिर्फ डिफरेंस इतना ही होता है। और सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट मेकअप में अंतर होता है, आप एक नॉर्मल नेचुरल मेकअप कर रहे हैं या घर में नॉर्मल Compact powder लगा रहे हैं तो वहाँ पर आप नॉर्मल नॉर्मल घर में बिना कंसीलर के बिना फाउंडेशन के लगा रहे हैं तो वहाँ पर आप Compact powder लगाएंगे। एक आप प्रोफेशनल मेकअप करो, लॉन्ग लास्टिंग रखने के लिए वेडिंग के कर लो तो वहाँ पर आप loose powder का इस्तेमाल करेंगे। तो सिर्फ इतना ही डिफरेंस है दोनों। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मुझे जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और आप नेक्स्ट वीडियो क्या देखना चाहते हैं ये भी जरूर बताइएगा। आपको अगर आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और अच्छा लेके, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।